Students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one के फाइनल प्रिपरेशन के लिए टीचिंग एप्टीट्यूड के 50 most important and repeated questions आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जो क्वेश्चन स्टूडेंट्स upcoming examination में भी एज इट इज पूछे जा सकते हैं। इस सेशन की सबसे खास बात यह है कि हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ मैं आपको Important एक्सप्लेनेशन भी दूंगी, ताकि बहुत इजीली आप सभी के कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर होते रहे। तो चलिए फिर इसी के साथ सेशन को शुरू करते हैं।
The process of comparing a student's performance against his or her previous performance is known as what? So देखिए, टीचिंग लर्निंग के दौरान जब क्लासरूम में किसी एक पर्टिकुलर स्टूडेंट की परफॉर्मेंस को उनके ही पिछले परफॉर्मेंस के साथ कंपेयर किया जाता है तो वो कौन सा मूल्यांकन, वो कौन सा असेसमेंट कहलाता है? ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इवैल्यूएशन सिस्टम के टाइप्स में से ये क्वेश्चन आया है। सो, देखिए स्टूडेंट्स, जैसे मान लीजिए किसी एक बच्चे के यूनिट टेस्ट 1 में कितने मार्क्स आए हैं, यूनिट टेस्ट 2 में, यूनिट टेस्ट 3 में कितने मार्क्स आए हैं, उनको कंपेयर किया जाता है और ये चेक किया जाता है कि स्टूडेंट की प्रोग्रेस जो है वो सही हो रही है या फिर स्टूडेंट और पीछे की तरफ को जा रहे हैं। तो इस इवैल्यूएशन को कहा जाता है, ऑप्शंस हैं डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। सो डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन में तो हम ढूंढते हैं कि बच्चे को लर्निंग में क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो ये वाला तो बिल्कुल नहीं होगा। अगली है समेटिव। समेटिव इवैल्यूएशन वो होती है जिसमें ग्रेड्स, परसेंटेज या फाइनल रिजल्ट्स बच्चे को बताए जाते हैं, तो इस क्वेश्चन में ऐसी भी कोई बात नहीं की गई है। तीसरा ऑप्शन है इप्सेटिव असेसमेंट, तो ये है इसका सही answer, that is option number 3। तो इसको नोट करना है, एग्जाम में इप्सेटिव एक टर्म नई आई है जिससे बार-बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके।
स्टूडेंट्स, Paper 1 में आप सबको हेल्प करने के लिए Complete Course मैं लेकर आई हूं, जिसमें आपको एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और अपडेटेड पैटर्न के अकॉर्डिंग पढ़ाया जाएगा। यहाँ पर रोज आपको 2 से 3 लाइव लेक्चर्स के साथ पेपर से पहले पूरा सिलेबस कवर करने की श्योरिटी दी जाती है। साथ ही आपको एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड किया जाएगा, जिसमें कि आप अपने टीचर्स के साथ डायरेक्टली अपने कोई भी डाउट्स को डिस्कस कर सकते हो। आपके फाइनल रिवीजन के लिए अपडेटेड मॉक टेस्ट है, जिसमें से हमेशा पेपर में एज इट इज सवाल आए हैं और अपकमिंग एग्जाम में भी देखने को जरूर मिलेंगे। अगर स्टूडेंट्स आपका टारगेट दिसंबर 2024 नहीं बल्कि जून 2025 में जेआरएफ qualify करना है तो भी आप आज से ही तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि 1 ईयर की वैलिडिटी इस कोर्स में हम आपको देने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पर 2 व्हाट्सएप नंबर्स दे रही हूँ, आप इन पर कॉल या मैसेज करके कोर्स की पूरी जानकारी ले सकते हो। साथ ही कुछ वीडियोस और मॉक टेस्ट आप फ्री में भी देख सकते हो, जो कि Global Online app में अवेलेबल है। स्टोर सेक्शन पर जाइए, सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम। कंटेंट पर जाते ही आप देखोगे कि आपके सामने सेपरेट कोर्सेज है, English, Hindi, बायलिंगुअल। हर कोर्स में आपको यूनिट वाइज फोल्डर्स के साथ प्रीवियस ईयर पेपर्स के video solution भी मिल जाएंगे, जो कि आपको ट्रिक्स के साथ मदद करते हैं बहुत इजीली करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई करने में। तो ये एक ऐसा कोर्स है जिसको अगर आप अच्छे से फॉलो करते हो तो फर्स्ट अटेम्प्ट में आपके Paper 1 में आप 100 में से 80 प्लस स्कोर कर पाओगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Swayam Prabha is an education learning platform initiated by DTH channels. So देखिए, स्वयं प्रभा हमें पता है कि डीटीएच चैनल सर्विसेज के थ्रू एजुकेशनल प्रोग्राम्स टीवी के जरिए बच्चों तक पहुंचाते हैं एंड इसमें टोटल 40 डीटीएच चैनल्स होते हैं, राइट। सो स्वयं प्रभा किनके द्वारा प्रारंभ किया गया था? सो ऑप्शंस है ministry of human resource and development, जिसको एमएचआरडी के नाम से जाना जाता है, अब इसका नाम बदल दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। दूसरा है UGC university grant commission, consortium for educational communication या फिर all India council for technical education. So इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number 1, that is ministry of human resource development, जिसको अभी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन एमओई का नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सो स्टूडेंट्स अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा है और आप चाहते हो कि ऐसे ही क्विक एमसीक्यू सेशंस को हम examination तक कंटिन्यू करें तो आप मुझे जरूर कमेंट करके बता सकते हो एंड ये क्वेश्चन सीरीज बहुत हेल्प करेगी आपका पूरा सिलेबस इजीली कवर करने में। So arrange the stages of Piaget's theory of cognitive development in ascending order. So देखिए, पियाजे ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी कि संज्ञानात्मक विकास के लिए, मेंटल डेवलपमेंट के लिए कुछ थियरीज बनाई थी जिसमें कि वो चार स्टेजेस पर काम करते हैं। ओके, ये चार स्टेजेस के नाम आपके सामने दिए हुए हैं, आपको इनको सिर्फ एक असेंडिंग ऑर्डर में, आरोही क्रम में अरेंज करना है। सो, सबसे पहले जो छोटे बच्चे से शुरुआत पियाजे ने की थी, इनका कहना था कि जो सबसे छोटा 0 से 2 साल का बच्चा होता है वो जो भी चीजें सीखता है वो अपनी सेंसेस यानी कि अपनी इंद्रियों से सीखता है। आसपास के लोगों को सुनकर, उनको ध्यान देकर, उन सब चीजों से छोटा बच्चा सीखता है सेंसेस से। तो सेंसेस से आपने याद रखना है सेंसरी मोटर स्टेज। तो सेंसरी मोटर स्टेज होगा हमारा सबसे पहला option. Okay, so sensory motor stage, that is option number C. And यहाँ पर आप देख सकते हो सिर्फ एक ही ऐसा क्वेश्चन है, एक ही ऐसा ऑप्शन है जहां पर सी से हम शुरुआत कर रहे हैं। बाकी के भी देख लेते हैं। अगला है प्री ऑपरेशनल, जिसमें कि 2 से 5 साल तक के बच्चे को इंक्लूड किया जाता है। ऑलरेडी ये वीडियोस हमने ऐप में पढ़ी हुई हैं, आप उसको जरूर देख सकते हो, लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं ऐड कर दूंगी। तीसरा तीसरा स्टेज आता है कंक्रीट ऑपरेशनल, जिसमें कि 5 से 7 साल के बच्चे को कंसीडर किया जाता है। और लास्ट आता है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, जिसमें कि 7 से 12 साल का बच्चा इंक्लूड किया जाता है। ओके, अब इसके कीवर्ड्स हैं, जैसे सेंसरी मोटर के कीवर्ड है सेंसेस, अपनी इंद्रियों से बच्चा सीखता है। कंक्रीट ऑपरेशनल में बच्चा इमेजिनरी जिंदगी में जीता है, यानी कि इमेजिनरी जिंदगी मतलब वो सब सुपर हीरोज ये सब चीजों को ना सच मानते हैं। तो ये कुछ कीवर्ड्स हैं जो आपको याद रखने हैं एंड सही आंसर है ऑप्शन नंबर 2।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a technique to provide right kind of support in right amount of right amount at right time to increase child's competency. Okay, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया है, पहले ये बताती हूँ कि ये टॉपिक कौन सा है। ये है आपके पास cognitive apprenticeship model. So models of teaching में सी ए एम मॉडल हमने पढ़ा था, उसके कुछ स्टेप्स यहाँ पर आपको दिए गए हैं, ठीक है। इसमें बोला है कि किसी एक पर्सन को, किसी एक स्टूडेंट को अगर हम गाइडेंस देते हैं, उनको हम किसी भी टॉपिक के लिए गाइड कर रहे हैं, उनको प्रॉपर सपोर्ट दे रहे हैं, लेकिन समय के साथ साथ, अब हमेशा तो एक बच्चे को हम किसी काम के लिए सपोर्ट नहीं देंगे, समय के साथ साथ वो सपोर्ट जैसे जैसे गम हमें करते रहना चाहिए, जैसे जैसे वो बच्चा सीखता जाता है। तो इस टर्म को, इस टेक्निक को क्या कहा जाता है? Options are scaffolding, assistance, accommodation या फिर स्कीमास। सो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? Option number 1, that is scaffolding. So cognitive apprenticeship model में हमारे पास 6 स्टेप्स होते हैं, जिसमें से थर्ड स्टेप होता है हमारा स्कैफोल्डिंग। अब यहाँ पर एक होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, मुझे बताइए कि आपको मुझे कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप मॉडल के स्टेप्स आप लोग कमेंट करके बताइए। अगर आपको ये नहीं आते हैं, ठीक है, नहीं पता कि स्टेप्स क्या हैं, तो भी आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसके जो वीडियो है उसका लिंक आपके साथ फिर शेयर कर दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are the strategies of cognitive apprenticeship to develop higher order skills among learners. So यही वो मॉडल है जिसकी हम बात कर रहे थे। ओके, संज्ञानात्मक प्रशिक्षुता की रणनीति इसको कहा जाता है। ये मॉडल हमें बताता है कि जब भी आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाते हो तो वहां पर डायरेक्ट आपको काम नहीं दे दिया जाता, पहले वो ऑर्गेनाइजेशन आपको सिखाती है कि कैसे उनका सॉफ्टवेयर्स, कैसे उनके प्रोडक्ट्स को आपको यूज करना है। सो, इसमें कुछ स्ट्रेटेजीज हैं higher level, higher order skill development के लिए जो यूज की जाती है। ऑप्शंस हैं mentoring, collaboration, socialising. Second option भी आप देख सकते हो, इसमें बोला गया है, सो सेकेंड ऑप्शन में बोला गया है मॉडलिंग, कोचिंग एंड स्कैफोल्डिंग। तो ये वाला तो एक बिल्कुल सही ऑप्शन आप लोगों के सामने है, ठीक है। मॉडलिंग यानी कि पहले जो आपका ट्रेनर है वो आपको काम करके दिखाएंगे, आपने सिर्फ उनको देखना है। उसके बाद कोचिंग आता है, उसके बाद इसमें बोला जाता है कि जो अभी तक आपने देखा उसको एक बार खुद ट्राई करने की कोशिश कीजिए। और स्कैफोल्डिंग होता है कि धीरे-धीरे जैसे-जैसे हमें लगेगा कि एक दिन बाद, दो दिन बाद आप काम सीख रहे हो, हम अपनी गाइडेंस जो है, हम आपके साथ अपना नॉलेज, नॉलेज तो शेयर करते रहेंगे, हम अपना जो सपोर्ट है वो धीरे-धीरे कम करते रहेंगे। ये होता है स्कैफोल्डिंग में। सो ऑप्शन बी तो सही है। एंड, uh, दूसरा ऑप्शन आ जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर डी।
ठीक है, that is articulation, reflection and exploration. So last question में जो 6 स्टेप्स मैंने बोले थे ये वही 6 हैं, 1 2 3 शुरू के 3 ये है, फिर फोर्थ फिफ्थ एंड सिक्स्थ ये है। आर्टिकुलेशन आपको बोलता है कि जो भी आप कर रहे हो उसको बोल बोल के करो ताकि सामने जिन्होंने आपको ट्रेनिंग दी है वो उस चीज को सुने। रिफ्लेक्शन होता है कि जो काम आपने किया उसका सेल्फ इवैल्यूएशन आपको करना है। एंड एक्सप्लोरेशन होता है कि जो भी चीजें आपने सीखी अब उनसे थोड़ा आगे बढ़कर आप खुद कुछ नई चीज डेवलप करने की कोशिश कीजिए। क्लियर है? मैं उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट्स आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं। Next question is, which of the following statements best describe brainstorming method of teaching? So brainstorming, बुद्धिशीलता, ये क्या होती है? ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड हमें बोलती है जिसमें कि बहुत सारे आइडियाज को जनरेट किया जाता है, प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया जाता है। ब्रेनस्टॉर्मिंग में स्टूडेंट्स के ग्रुप होते हैं, उनको एक टॉपिक दिया जाता है और जो भी उनको उस चीज का नॉलेज है या नहीं है वो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो हर एक स्टूडेंट जिनको नॉलेज नहीं होता वो भी इसमें बहुत कुछ सीखते हैं और बहुत से आइडियाज को भी जनरेट करते हैं। सो, सही आंसर है 1। Which of the following are the main characteristic of learner learner centered approach? So learner centered approach यानी कि जिसमें कि स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग पढ़ाया जाता है। ओके, स्टूडेंट्स जैसा पढ़ना चाहते हैं इजी वे में उनको पढ़ाया जाता है। सो, ये क्या होता है? रिजिड करिकुलम, टफ करिकुलम नहीं होता है। Then we have centred on cooperative determination of subject matter, यानी कि इसमें बोला गया है कि जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके साथ बच्चों को बहुत सिंपलेस्ट फॉर्म में पढ़ाया जाता है, तो ये सही होगा। It is mainly centred on teachers need, teachers need है तो ये टीचर सेंटर्ड होगा, लर्नर सेंटर्ड नहीं होगा। It lays emphasize on variability of exposure, ठीक है, यानी कि इसमें कुछ नया बच्चों को सिखाया जाता है, अलग-अलग तरीके से बच्चों को पढ़ाकर यहाँ पर नई चीजें सिखाई जाती है। तो सही आंसर है option number B and D, that is option number 3। The channels of Swayam Prabha are uplinked from BISAG. So BISAG कहाँ पर है ये पूछा गया है, ठीक है। जितने भी चैनल्स हैं स्वयं प्रभा में वो बाईसैग ने ही हैंडल किए हुए हैं, यही इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और इनका ऑफिस है गांधीनगर गुजरात में। Next question is, which assessment will be given to learners during the course of instruction rather than after it is completed? So ये क्वेश्चन का आंसर देखिए मैं आपको नहीं बताऊंगी, जो बच्चे रेगुलर मेरे पास पढ़ रहे हैं उनको इसका आंसर जरूर आता होगा, है ना। तो मुझे बताइए कि कक्षा के दौरान जो इवैल्यूएशन, जो मूल्यांकन होता है वो कौन सा मूल्यांकन होता है? तो इसका सही आंसर कमेंट करके बताइए, नहीं आता है तो भी कमेंट कर दीजिए ताकि मैं उस वीडियो का लिंक आपको दे दूं। Next is, which of the following statements best describe summative evaluation in evaluation procedure? So summative evaluation होता है at the end of the session, जैसे कि आपके final exams होते हैं जहां पर आपको grades दिए जाते हैं, okay.
सो, जहां पर भी स्टूडेंट्स ये टर्म नजर आएगी grades, that means we are talking about summative evaluation. Next question is learner centred approach is centred on teachers need. ये सेम क्वेश्चन देखो मैंने क्यों ऐड किया है, क्योंकि मैं आपको बताना चाहती थी कि PYQs में वही चीजें, वही स्टेटमेंट्स अलग-अलग तरीके से पूछी जाती है। अभी हमने पढ़ा कि लर्नर सेंटर्ड है तो वो टीचर की नीड पर क्यों फोकस करेगा, तो इसलिए ये वाली स्टेटमेंट तो गलत हो गई। Learner centred approach is centred on cooperative determination of subject matter. Okay, तो ये बिल्कुल सही है, सेम क्वेश्चन आया है, इसलिए सही आंसर है option number 4। A learner combines his or her previous schemas or modifies them as per new experiences. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो, जो हमने अभी कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप मॉडल पढ़ा था उसी में से ये टर्म उठाई गई है। तो देखिए इसमें बोला है कि एक पर्सन के पास अगर कोई पुराना नॉलेज है, मान लीजिए एक छोटे बच्चे को पता है कि जिसके पास 4 लेग्स होती हैं, 1 टेल होती है, वो क्या होता है, वो डॉग होता है। दूसरी बार बच्चे ने आकर, बच्चे के सामने कैट आ गई, बच्चे ने उसको भी डॉग बोल दिया, लेकिन फिर हमने उस बच्चे को बताया कि डिफरेंस क्या होता है कैट और डॉग में, ठीक है, वो कैसे उनकी आवाज होती है, क्या डिफरेंस होते हैं, ये हमने बच्चे को बताया। तो यही चीज होती है जो इस क्वेश्चन में पूछी गई है कि लर्नर ने कंबाइन किया अपना प्रीवियस नॉलेज और अपने नए एक्सपीरियंस को भी ऐड किया और उस चीज को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया। तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं, स्कीमा को हम क्या बोलते हैं, अकोमोडेशन, असिमिलेशन, अडेप्टेशन या फिर इक्विलिब्रेशन। सो सही आंसर है option number 1, that is accommodation. Okay, पुराने नॉलेज में पुराने नॉलेज को तो रखा ही, साथ ही नया नॉलेज भी हमने दिया और डिफरेंस भी बताया कि दोनों में क्या फर्क था। That is called accommodation. Assimilation का मतलब होता है आत्मसात्करण। असिमिलेशन यहां तक था जब उस बच्चे ने 4 लेग्स 1 टेल को देख करके कैट को डॉग बोल दिया। अभी उनको नया नॉलेज नहीं दिया, हमने डिफरेंस नहीं बताया, अभी सिर्फ बच्चे ने पुराने नॉलेज को यूज किया किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को देखने के बाद। ओके, कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन में तो इस पे भी सेपरेट वीडियो ऑलरेडी है, उसको भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following curriculum development models come under technical scientific model. So TSC technical scientific model से बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तो इसका सही आंसर है टाबाज मॉडल। एग्जाम में इसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया था लास्ट टाइम कि टाबाज मॉडल आपका टेक्निकल साइंटिफिक मॉडल होता है या फिर नहीं होता है, तो आपका सही आंसर आपको पता होना चाहिए। Next question is, which of the following are the requirements of a good teaching? Good teaching की क्या-क्या requirements होती हैं? Responsive human environment to foster exploration. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि जो बच्चे एक्सप्लोर करते हैं चीजों को, कुछ नई चीजों को सीखते हैं, वैसा एक एनवायरनमेंट बच्चों को बनाकर देना, तो ये बिल्कुल सही है। अगर हम ऐसा करते हैं तो हम एक गुड, गुड टीचर बन सकते हैं। अगला है appropriate responsiveness to the children and the group. Appropriate responsiveness का मतलब है कि बच्चों को सिखाना कि कक्षा में, ग्रुप में आप कैसे एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सकते हो। नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट मैटर बिल्कुल सही है। मेंटेनिंग इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, आपस में स्टूडेंट्स का, स्टूडेंट्स का टीचर्स के साथ कैसा रिलेशन होना चाहिए। Strict adherence of a rigid teaching plan, tough teaching plans अगर लेकर आएंगे तो हमारी टीचिंग कभी भी अच्छी नहीं होगी। तो इसलिए सही आंसर है option number B, that is A B C and D. Next question, which of the following is a major advantage of online learning over offline learning? So online learning over offline learning का क्या मतलब है कि ऑनलाइन लर्निंग के क्या-क्या फायदे हैं अगर हम उसको ऑफलाइन लर्निंग के साथ कंपेयर करते हैं। तो लिमिटेड एक्सेस, कि कम समय तक, जब तक कक्षा में टीचर है तब तक ही पढ़ेंगे, ऐसा तो नहीं होता है। फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब है जैसे अभी देखिए ये सेशन मैं मान लीजिए नाइन पी एम पे अपलोड कर रही हूँ, ठीक है, आप लोग कोई इमीडिएटली देख लोगे, कई लोग दो तीन दिन बाद देखोगे, कई शायद हो सकता है बहुत महीनों बाद भी देख रहे हो। तो ऑनलाइन हमें ये फ्लेक्सिबिलिटी का एक एडवांटेज देता है। कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं होती, अभी बहुत बच्चे हैं जो यूट्यूब पर फ्री वीडियोज ही देख रहे हैं, ठीक है, तो कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं होती, इंटर एक्टिविटीज भी इसमें नहीं होती, तो फ्लेक्सिबिलिटी होगा सही answer. Next question is, which of the following are the benefits of collaborative learning environment? Collaborative learning environment हमें बताता है, हर एक बच्चे को बताता है कि अगर कंबाइन होकर आपको टास्क कैसे कंप्लीट करना है, एक साथ मिलकर बच्चों को कैसे किसी टास्क को पूरा करना है। ओके, सो ऑप्शंस हैं इम्प्रूव्ड कम्युनिकेशन स्किल्स, एक साथ बैठकर जब बच्चों को मान लो कोई टास्क दे दिया, कोई प्रोजेक्ट दे दिया हमने करने के लिए, तो ऐसे बच्चों की कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ती है, वो आपस में बातचीत करना सीखते हैं, अपने मन की बातों को प्रेजेंट करना सीखते हैं। तो ए तो बिल्कुल सही ऑप्शन है। ओके, दूसरा ऑप्शन है decreased understanding of different perspectives. Decreased understanding of, नहीं, इसमें अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, घटती नहीं है, इसलिए ये वाला ऑप्शन गलत है। इंक्रीज्ड मोटिवेशन, मोटिवेटेड होते हैं बच्चे, उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है बोलने की, फीडबैक देने की, ठीक है। एनहांस्ड प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज, यहाँ पर बच्चा सीखता है कि अगर किसी प्रॉब्लम में हम फंस जाते हैं तो कैसे बाहर निकलना है। सो सिर्फ ऑप्शन नंबर बी गलत है, बाकी सब सही है। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये है आपका सही आंसर। ओके, Next is Which of the following is a game-based platform used in educational institutions to create quiz, conversations and survey? अब कक्षा में अगर आपको पढ़ाना है हमें और मान लो हम क्लास को थोड़ा इंटरेक्टिव बनाना चाहते हो, जिसके लिए हमने थोड़ा एक क्विज स्टार्ट कर दिया। अब क्विज के लिए हमारे पास कुछ सॉफ्टवेयर तो होना चाहिए ना, कुछ प्लेटफॉर्म तो होना चाहिए जिसपे हम क्विज बनाएंगे। तो वो कौन सा एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है? ऑप्शंस हैं आपके पास क्लास क्राफ्ट, पेडलेट, गूगल क्लासरूम या फिर कहूत। तो सही आंसर है option number 4, that is Kahoot. अब ये देखिए पेडलेट एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसका आंसर भी मुझे बताइए कमेंट करके कि पेडलेट क्या होता है। जैसे कहूत होता है ना आपका क्विज वगैरह देता है आपको, एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाता है जिसमें बच्चे गेम्स के साथ साथ सीख सकते हैं कुछ भी, और एक टीचर भी कहूत में जाकर खुद के अपने एंड पर क्विजेस बना सकते हैं। वैसे पेडलेट किस लिए बनाया गया है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Which of the following are game based learning platform? So खेल खेल में बच्चों को सिखाना अगर चाहते हैं तो कौन कौन सी चीजें उसमें हैं? तो देखो सबसे पहले कहूत तो हो गई, अभी हमने देखा, तो इसमें भी ए ऑप्शन नहीं है, इसमें भी ए ऑप्शन नहीं है, अच्छा इसमें ए यहाँ पर है, ठीक है, इसमें ए ऑप्शन नहीं है, इसको हमने पहले ही डिलीट कर देना है। Then we have B option जिसका नाम है सॉक्रेटिव, ये भी आप लोगों को गेम्स के थ्रू ही बच्चों को सिखाने के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म देता है। क्विज, क्विज नाम का भी एक एप्लीकेशन है जो कि टीचर्स को हेल्प करता है कि वो अपने जो भी क्वेश्चंस बच्चों से पूछना चाहते हैं वो कैसे इंटरेक्टिव वे में गेम्स के जरिए बच्चों से पूछें। ईपीजी पाठशाला नहीं आएगा, एडमोडो भी नहीं आएगा। ओके, तो सही आंसर है ए बी एंड सी। ये देखिए पेडलेट का क्वेश्चन मैंने पूछा था अभी, ये पीवाईक्यू है आपके सामने। Padlet is a game based platform used in educational institutions to create quiz, conversations and surveys. तो ये तो पेडलेट की डेफिनेशन नहीं है, है ना, नहीं है ना, ये किसकी है, कहूत की डेफिनेशन है, अभी हमने पढ़ा। तो देखो स्टूडेंट्स, अब तो मुझे पूरा पता है कि आप लोग अब तक तो समझ ही गए होंगे कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अगर आपने वो कहूत वाला अच्छे से पढ़ा होता तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल गलत नहीं हो सकता था, है ना। तो इसीलिए पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी होता है। स्टेटमेंट 2 बोलती है Seesaw is an app based platform that allows student to work together on texts, PDFs, drawings and videos etcetera. तो सीसॉ एक ऐसा ही प्लेटफॉर्म होता है जो कि बच्चों को बोलता है कि आपको PDF शेयर करनी है, ड्राइंग्स शेयर करनी है, वीडियोस के जरिए कुछ सीखना है, तो वो सब बच्चे कर सकते हैं। तो first option is incorrect and second is absolutely correct. तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर 4।
Which tools will be used to prepare schedules and class timetables? So class timetables अगर बच्चों के लिए बनाना है एज अ टीचर आपको, तो कौन से सॉफ्टवेयर्स को आप यूज कर सकते हो, कौन से प्लेटफॉर्म्स आपको मिलते हैं? ऑप्शंस है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। सो माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक भी आपको ये हेल्प करता है। ट्रेलो, ट्रेलो भी एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि क्लास में टाइम टेबल बनाने में आपको मदद करता है। एंड गूगल कैलेंडर्स, टैली तो नहीं है, टैली तो अकाउंट्स मेंटेन करने के लिए एक सॉफ्टवेयर है, राइट। तो सही आंसर होगा option number A, B and C only. Who among the following is the national coordinator for engineering courses to be launched on Swayam platform? तो देखिए स्टूडेंट, स्वयं प्लेटफॉर्म में जितने भी कोर्सेज होते हैं उन सभी कोर्सेज को हैंडल करने के लिए 9 नेशनल कोऑर्डिनेटर्स बनाए गए हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछा है कि इंजीनियरिंग कोर्सेज को कौन सा कोऑर्डिनेटर हैंडल करता है। अब देखिए यहाँ पर कोऑर्डिनेटर का मतलब होता है कि हर एक कोर्स के लिए एक अलग फील्ड बनाई हुई है। जैसे इंजीनियरिंग के लिए कोई और डिपार्टमेंट है, कोई और कोऑर्डिनेटर है, स्कूल एजुकेशन के लिए कोई अलग कोऑर्डिनेटर है, राइट। एंड कोऑर्डिनेटर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर होती है कि वो जितने भी कोर्सेज हैं उनको प्रिपेयर भी करें, उनको मैनेज भी करें और टाइम टू टाइम उसको अपडेट भी करते रहें। सो इंजीनियरिंग की बात की गई है, ऑप्शंस है AICTE, NCERT, NPTEL या फिर यूजीसी। तो देखिए स्टूडेंट्स, एनसीईआरटी तो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये है आपका स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड। ओके, AICTE, TE का मतलब होता है यहाँ पर technical education, all India council for technical education. तो ये जितने भी आपके टेक्निकल कोर्सेज हैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। यूजीसी रिस्पॉन्सिबल होता है post graduation and non technical courses के लिए। तो सही आंसर है यहाँ पर नेपटेल, दैट इज NPTEL। ये है आपका रिस्पॉन्सिबल इंजीनियरिंग के कोर्सेज को हैंडल करने के लिए इन स्वयं प्लेटफॉर्म। सभी कोऑर्डिनेटर्स की डिटेल्स आप देख सकते हो, ये फुल फॉर्म्स भी पढ़ लीजिए एंड यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है कि किस तरीके के कोर्सेज को ये हैंडल करते हैं। सो नेपटेल की फुल फॉर्म है national programme on technology enhanced learning and ये स्पेशली इंजीनियरिंग कोर्सेज के लिए बनाया गया है। Which of the following is included in the teaching of understanding level? So understanding level से रिलेटेड टर्म्स हमें ढूंढनी है। एप्लीकेशन यानी कि जो नॉलेज हमारे पास है उस नॉलेज को अप्लाई करना। कंपैरिजन, एक किसी टॉपिक के बारे में हमें पता है उसको अपने किसी नए टॉपिक या अपने पुराने नॉलेज के साथ कंपेयर करना। एब्स्ट्रैक्शन जिसको अमूर्तन कहा जाता है, और एक्सप्लोरेशन यानी कि एक्सप्लोर करना, जिस चीज़ के बारे में हमें कुछ नहीं पता होता उसके बारे में थोड़ा सा भी जब हम नॉलेज लेने लगते हैं तो उसको एक्सप्लोरेशन बोलते हैं। सो अंडरस्टैंडिंग लेवल में हम एक्सप्लोर करते हैं चीज़ों को जिसके बारे में हमें कुछ भी पता नहीं होता या थोड़ा सा नॉलेज होता है। अब ये जो बाकी के तीन टर्म्स हैं अपकमिंग एग्जाम में इनमें से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, टर्म्स रिकॉल, रिकॉग्निशन यानी कि पहचानना और रिटेंशन यानी कि प्रतिधारणा। रिटेंशन का मतलब होता है किसी चीज को रिटेन करना, अपने दिमाग में फिक्स कर लेना सुनने के बाद या पढ़ने के बाद। ये चीजें आती हैं मेमोरी लेवल में। रिफ्लेक्टिव लेवल में आता है हमारे पास कंपैरिजन, ठीक है। रिफ्लेक्टिव लेवल हमें बताता है कि अगर आपके पास चीजें हैं, दो जगह से आपने कुछ नॉलेज लिया या दो चीजों के बारे में आपको ज्ञान है, तो आप उनके बीच में तुलना कैसे करोगे कि कौन सी सही है कौन सी गलत है। एप्लीकेशन, जो नॉलेज है उसको रियल लाइफ में कहाँ अप्लाई करना है, और एब्स्ट्रैक्शन यानी कि अमूर्तन। तो ये शुरू के तीन ऑप्शंस जो हैं ये आपके रिफ्लेक्टिव लेवल से जुड़े हुए हैं, जो कि upcoming examination के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Next is which of the following model is used for the development of e-content for MOOC on Swayam. So देखिए स्वयं के अंदर हमें पता है कि चार क्वाड्रेंट्स होते हैं। ये चार क्वाड्रेंट्स में एक क्वाड्रेंट ऐसा है जो हमें ई कंटेंट प्रोवाइड करवाता है, यानी कि अपनी पढ़ाई के लिए PDF या फिर स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर सही आंसर होगा option number one, that is four quadrants. देखिए बाकी के तीन क्वाड्रेंट्स क्या हैं, video lectures, specially prepared reading material जिसको कि हमने ई कंटेंट अभी बोला, ओके, सेल्फ असेसमेंट जिससे कि आपके टेस्ट वगैरह होते हैं, क्विजेस होते हैं, ऑनलाइन डिस्कशन की आपको कोई भी डाउट है तो आप यहाँ पर डिस्कस कर सकते हो, आपको उसके सॉल्यूशन जरूर मिलता है। Next is which of the following is incorrect regarding CBCS। तो चलिए पहले तो वीडियो को पॉज करके आप मुझे फुल फॉर्म बता दीजिए कि CBCS teaching में क्या होता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। तो CBCS is a framework to provide choices for electives and optional to students. ये बच्चों को अपनी पसंद के सब्जेक्ट्स सेलेक्ट करने में मदद करता है, बिल्कुल करता है, बट यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट बोला है तो ये तो CBCS के रिगार्ड में सही है, तो इसको हम गलत कर देंगे, ठीक है। CBCS can be implemented only through online programs. ये बोल रहे हैं कि CBCS को सिर्फ ऑनलाइन प्रोग्राम्स के जरिए आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, लागू कर सकते हैं। ये इसके लिए गलत स्टेटमेंट है, ओके, ये इसके लिए गलत स्टेटमेंट है, हमें इनकरेक्ट ही ढूंढना था, तो यहाँ पर देख सकते हो आप। सो सही आंसर आ गया option number B. Next question is which among these is a dimensional teaching aid. So dimensional teaching aid वो कौन सा टीचिंग एड ऐसा है जो कि किसी डायमेंशन यानी कि किसी आयामी के ऊपर काम करता है। ब्लैक बोर्ड नहीं है, डिस्प्ले बोर्ड भी नहीं है, पिक्चर्स भी डायमेंशनल टीचिंग एड्स नहीं है, तो सही आंसर है मॉडल्स। एंड मॉडल्स की जब भी हम बात करते हैं तो मॉडल बेसिकली थ्री डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन है किसी भी रियल चीज का, एब्स्ट्रैक्ट थिंग्स का और रियल थिंग्स का डायमेंशनल रिप्रेजेंटेशन है एंड ये थ्री डायमेंशन पर काम करता है। Okay, A teacher designing a lesson on cultural diversity for a college class in anthropological anthropological plans to what? So यहाँ पर देखो एक एग्जाम्पल, एक रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ क्वेश्चन जो है फ्रेम किया गया है। इसमें बोला है कि एक टीचर एक लेसन बना रहे हैं किस पे, सांस्कृतिक विविधताओं के ऊपर। ओके, हर एक संस्कृति में जो विविधता होती है उसके ऊपर एक लेसन प्लान कर रहे हैं, स्पेशली फॉर कॉलेज के बच्चे। तो यहाँ पर क्या चीज, कौन सी स्टेटमेंट इसको सही डिफाइन कर रही है? Lecture on major cultural group and around the world and their traditions, no. Analyse artefacts and symbols from different cultures, अलग अलग कल्चर्स के आर्टिफैक्ट्स और उनके सिंबल्स को हमें क्या करना है, समझना है और अपने मीनिंग में या उनको उनके मीनिंग में हमें एक्सप्लेन करना है, उनके मीनिंग को हमें एक्सप्लेन करना है। नहीं, ये भी नहीं होता। नेक्स्ट है organise a simulation where students experience aspects of a specific culture, no. Last option है facilitate a debate on the impact of globalization on cultural identities. तो ये होगा आपका सही आंसर कि अगर हमें बच्चों को सांस्कृतिक विविधता के बारे में बताना है तो उनकी सांस्कृतिक पहचान, तो उनकी सांस्कृतिक पहचान पर वैश्वीकरण के प्रभाव यानी कि ग्लोबलाइजेशन का क्या प्रभाव पड़ा है, उस वो एक टॉपिक देकर बच्चों को बोलेंगे डिस्कस करो, तो ऐसे करके वो चीजों को ज्यादा सीख पाएंगे। ओके, सो स्टूडेंट्स, मैंने आपको होमवर्क दिया था सीबीसीएस की फुल फॉर्म बताने के लिए। तो सीबीसीएस होता है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। ये बच्चों को अलाउ करता है to choose which of the following: interdisciplinary, intradisciplinary, skill oriented papers यानी कि जिससे आपकी स्किल डेवलप होती है, open book examination no, cataloguing services no. तो सही आंसर है option number one, two and three. Choice based credit system students को ये परमिशन देता है कि वो इंटरडिसिप्लिनरी इंटरडिसिप्लिनरी और इंट्राडिसिप्लिनरी, मतलब देखिए मान लीजिए आप नॉन मेडिकल रखते हो तो नॉन मेडिकल में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश और आईपी आपके सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, ये पांच सब्जेक्ट्स हैं। लेकिन सीबीसीएस हमें अलाउ करता है कि आप इनमें से फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ तो आपको नॉन मेडिकल में पढ़ना ही पड़ेगा, इसके अलावा आप एक्स्ट्रा सब्जेक्ट जैसे कि हिस्ट्री भी पढ़ सकते हो, आपका मन है आप इकोनॉमिक्स भी पढ़ सकते हो। तो ये होता है इंटरडिसिप्लिनरी और इंट्राडिसिप्लिनरी जो कि हमें सीबीसीएस अलाउ करता है। ओके, सीबीसीएस को यूजीसी ने लॉन्च किया है। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के बारे में आपने पढ़ा है, उसको सीबीसी को यूजीसी ने ही लॉन्च किया है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रही हूँ और कि बताइए सीबीसीएस को यूजीसी ने कौन से ईयर में, कौन से ईयर में लॉन्च किया था, कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस किया था। Next is match the following का क्वेश्चन है, लेवल्स ऑफ टीचिंग और उसके एग्जाम्पल्स।
Memory, understanding, reflective. Okay, so यहाँ पर देखिए encourages critical thinking based on cognitive interchange. So critical thinking यानी कि बच्चों को गहन विचार करने के बारे में जब सिखाया जाता है तो वो कौन सा लेवल होता है? वो होता है आपके पास रिफ्लेक्टिव लेवल। तो हम सी को फर्स्ट से मैच करते हैं, तो सी को फर्स्ट से मैच करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली आंसर मिल जाएगा, ठीक है। मेमोरी लेवल बोलता है एनहांसेस सॉरी फैसिलिटेट्स रिकॉलिंग। ये देखिए अभी हमने फर्स्ट क्वेश्चन में रिकॉलिंग और रिकॉग्नाइज टर्म पढ़ी थी। ओके, अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है enhance scope of seeing of relationship and meanings. दो या दो से ज्यादा चीजों के बीच में रिलेशनशिप, उनके बीच में मीनिंग अगर समझना है तो वो रिफ्लेक्टिव लेवल की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन। मैं उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट्स आपको ये सारे क्वेश्चंस पसंद आ रहे हैं। एंड अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं या सेपरेट किसी वीडियो पर, सेपरेट किसी टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हो, किसी यूनिट पर वीडियो चाहते हो, तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं टीचिंग एप्टीट्यूड के बाद वो यूनिट भी स्टार्ट कर दूंगी। What should be the aim, main objective of teaching? Teaching क्यों होती है? मैं आपको पढ़ा रही हूँ, क्या उद्देश्य है? क्या सिर्फ आपको एग्जामिनेशन के लिए पास करना मेरा उद्देश्य है? नहीं। टू डिक्टेट गुड नोट्स, आपको क्या सिर्फ अच्छे नोट्स देना? No. Provide required information related to subject, आपके सब्जेक्ट के लिए जितनी इंफॉर्मेशन आपको जरूरी है सिर्फ वही देना? नहीं। To develop thinking power of students, आप लोगों की थिंकिंग पावर, मेंटल एबिलिटीज को बढ़ाना एक टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अब देखिए जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं तो हमने आपको मेमोरी लेवल, रिफ्लेक्टिव लेवल और टीचिंग लेवल का एग्जाम्पल लेते हैं। ये तीन लेवल्स बहुत अच्छे से पहले पढ़ा दिए, हमने आपको इनके टर्म्स भी बता दिए। अब एग्जाम में एज इट इज क्वेश्चन नहीं आते, हमने आपकी थिंकिंग पावर बढ़ाई कि आप ये ये कीवर्ड याद रख लो, ये ये डेफिनेशन याद रख लो, तो आंसर्स इजीली आप मैच कर लोगे। तो ये बहुत जरूरी होता है थिंकिंग पावर बच्चे की बढ़ाना। Which of the following sequences accurately represent Morrison stages of teaching? So Morrison ने टीचिंग के कुछ स्टेजेस बताए थे जो कुछ इस तरीके से हैं। वो बोलते हैं कि पहले हम एक्सप्लोर करते हैं, फिर प्रेजेंट करते हैं, रेसिटेट करते हैं यानी कि सस्वर पाठ करते हैं, उसका बोल बोल के उसको याद करते हैं या प्रेजेंट करते हैं। Assimilation and organisation, assimilation and accommodation मैंने आपको बताया था कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप मॉडल के अंदर भी ये आता है, ठीक है। Reflective teaching is a, reflective teaching क्या है? Cyclic process of thinking about learning, हमने क्या सीखा उसके बारे में सोचना। Linear process of thinking about teaching, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें हम टीचिंग के बारे में बहुत डीप में जा करके सोच सकते हैं या सोचते हैं। Cyclic process of thinking about teaching, देखिए एक चीज तो यहाँ पर क्लियर हो, हो कर देती हूँ आपकी कि रिफ्लेक्टिव टीचिंग, चिंतनशील शिक्षण जो है वो एक चक्रीय प्रक्रिया होती है, साइक्लिक प्रोसेस होता है, ठीक है, जिसमें कि हम टीचिंग के बारे में सोचते हैं। Okay, The main, the memory for general knowledge and facts about the world as well as memory for the rules of logic that are used to deduce others fact is known as. अब देखिए, आप जनरल नॉलेज पढ़ रहे हो, कोई फैक्ट पढ़ रहे हो देश विदेश के बारे में, वो आपकी मेमोरी में स्टोर हो जाता है, ठीक है। या फिर कोई ऐसी मेमोरी जहां पर आपके रूल्स, लॉजिक, ये सब चीजें स्टोर होती हैं, उस मेमोरी को क्या कहते हैं? टेम्परेरी तो नहीं होती हैं, है ना। सिमेंटिक, आइकॉनिक या जनरल, तो ये होती है आपकी सिमेंटिक यानी कि शब्दार्थ स्मृति। अब देखो जीके वगैरह आप पढ़ते हो, वन टर्म में उसके आंसर्स होते हैं, तो वो शब्द अर्थ होते हैं, राइट। तो शब्दार्थ स्मृति सिमेंटिक मेमोरीज को कहा जाता है। The organized bodies of information stored in memory that bias the ways new information is interpreted, stored and recalled is known as. Okay, so बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है स्कीमा। सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर बोला है स्मृति में यानी कि हमारी मेमोरी में संग्रहित जानकारी, जो भी इंफॉर्मेशन हमने इकट्ठी की है आज तक, उसका संगठित निकाय, ठीक है, उसका जो संगठित एक साथ जो उसका हम संगठित निकाय करते हैं, जो नई जानकारी की व्याख्या, नई इंफॉर्मेशन हम उससे रिलेटेड जो भी ले रहे हैं उन सबको व्याख्या, उनको इंटरप्रेट करता है, उनको स्टोर करता है और उनको रिकॉल करता है, याद करने के तरीके को पूर्वाग्रहित करता है, ठीक है। याद करने के तरीके को क्या करता है, ऑर्गेनाइज तरीके से हमारे को बताता है, पूर्वाग्रहित करता है, उसको हम क्या कहते हैं, स्कीमा कहते हैं। एक पर्टिकुलर फॉर्मेटिंग में जो चीजें होती हैं उसको स्कीमा कहते हैं। Okay, the communication process is active and interactive. देखिए कम्युनिकेशन हम कर रहे हैं क्लासरूम में, जहाँ पर एक्टिव भी हैं हम और इंटरएक्टिव भी हैं। एक्टिव का मतलब होता है कि सामने वाला कुछ बोल रहे हैं तो हम उनको अच्छे से सुन भी रहे हैं और रिस्पॉन्स भी दे रहे हैं। At a very high level in which of the following levels of teaching, तो वो कौन से टीचिंग के लेवल में होता है, तो वो होता है रिफ्लेक्टिव लेवल में, ठीक है। यानी कि हम सुन भी रहे हैं, सामने वाला जो बोल रहा है उसमें रिस्पॉन्स भी दे रहे हैं, तो response term is related to reflective level. Which of the following is true about understanding level of teaching? Understanding level समझने की चीजें होती हैं, तो इसका सही आंसर है teaching is comprehend, teaching to comprehend the concept. अवधारणाओं को समझना या समझाना यहाँ पर सीखा जाता है। अब जैसे मेमोरी लेवल में आपको एबीसीडी सिखाया जाता है, एबीसीडी का एक्चुअल मीनिंग, उसकी एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन आपको सिखाती है understanding level. Okay, which of the following describe understanding level of teaching?
Systematic step by step presentation of to promote retention of facts and facts presented. Okay, so इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है, देखिए कि सिस्टमैटिक तरीके से आप क्या कर रहे हो, आप रिटेंशन, रिटेंशन टर्म मैंने क्या बताई, रिटेंशन और फैक्ट्स को रिकॉल करना होता है आपका मेमोरी लेवल, तो ये तो अंडरस्टैंडिंग लेवल का नहीं है। Giving a large number of positive and negative examples to explain concepts, ये PYQs में से स्टेटमेंट आई है एज इट इज कि किसी भी कॉन्सेप्ट को लेकर के या किसी भी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने के लिए आप उसके पॉजिटिव और नेगेटिव एग्जाम्पल्स देकर उसको समझा रहे हो, तो ये बिल्कुल सही है। Insisting on effective storage of information, जबरदस्ती स्टोर करनी है बस इंफॉर्मेशन, ये मेमोरी लेवल में होता है। Helping to promote seeing the relationship among facts, देखिए लास्ट क्वेश्चन में भी हमने पढ़ा फैक्ट्स के बीच में रिलेशनशिप हमें रिफ्लेक्टिव सॉरी अंडरस्टैंडिंग लेवल बताता है। ये हमें बताता है कि ए फॉर एप्पल है, बी फॉर बॉल है, तो इनके बीच में क्या रिलेशन है। एप्पल खाने के काम आता है, बॉल खेलने के काम आती है, तो फैक्ट्स के बारे में भी समझाता है और उनमें अगर कुछ सिमिलैरिटीज या डिफरेंसेस हैं या रिलेशन है वो भी बताता है। तो बी एंड डी हमारे पास सही आंसर हो गए, ठीक है। MOOCit is one of the projects serving currently for providing online education. It is offered by, so MOOCit जो प्लेटफॉर्म है ये ऑफर किया गया है IIT Kanpur, Bombay, IISc, IIT Madras. So इसका सही आंसर है IIT Kanpur. Okay, so again देखिए CBCS का क्वेश्चन लेकर आई हूँ। In CBCS ability enhancement courses are of two kinds. इसमें बोला जा रहा है कि क्षमता वृद्धि के जो पाठ्यक्रम होते हैं CBCS के अंदर, ये दो प्रकार के होते हैं। पहला है, ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको सही दो ढूंढने हैं। एबिलिटी एनहांस्ड कंपल्सरी कोर्सेज, ये बोलता है कि एबिलिटीज को किसी पर्सन की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए कंपल्सरी कोर्सेज इसके अंदर है, बिल्कुल सही है। ओके, तो पहला स्टेटमेंट तो सही है। Skill enhancement compulsory courses, skills को एनहांस करने के लिए भी कंपल्सरी कोर्सेज हैं। एबिलिटी एनहांसमेंट इलेक्टिव कोर्सेज नहीं है, स्किल एनहांसमेंट इलेक्टिव कोर्सेज भी नहीं है, स्किल एनहांसमेंट कोर्सेज भी नहीं है। ठीक है, तो सही आंसर है A and A and B. Okay, वैसे तो देखिए यहाँ पर कोर्सेज सेलेक्ट करना एक बच्चे के लिए ओपन है बिल्कुल, वो चाहे तो जो मर्जी इलेक्टिव जो मर्जी मेन सब्जेक्ट अपना सेलेक्ट कर सकते हैं, बट स्किल एनहांसमेंट और एबिलिटी एनहांसमेंट के लिए जो आप एक बार कोर्स सेलेक्ट करते हो वो फिर आपको फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, Which of the following methods are learner centered teaching methods? So learner centered जिसमें लर्नर फोकस्ड होते हैं, लर्नर के पास, स्टूडेंट के पास एक पूरा अधिकार होता है कि वो स्टूडेंट टीचर से कुछ भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, कुछ भी मतलब टॉपिक रिलेटेड कुछ भी, ठीक है। एंड, uh, जिस तरीके से वो पढ़ना चाहते हैं, जैसे वो पढ़ना चाहते हैं, तो वो टीचर को बोलकर उस तरीके से पढ़ सकते हैं। So learner centre teaching methods में क्या-क्या चीजें आती हैं? एक तो इसमें एक्टिव लर्निंग आती है कि बच्चों के हिसाब से अगर पढ़ाएँगे तो वो बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। दूसरी चीज आती है कोऑपरेटिव लर्निंग, इसमें बच्चे एक साथ मिलजुल कर पढ़ना लिखना सीखते हैं, ये भी सही है। Inductive teaching and learning, so inductive teaching and learning भी सही है लर्नर सेंटर के रिगार्ड में। पैसिव लर्निंग यहाँ पर नहीं होती, पैसिव लर्निंग आपकी टीचर सेंट्रिक मेथड में होती है, ठीक है। तो सही आंसर है A B and C only, that is option number 1। What is true about non formal learning environment? Non formal learning environment क्या होता है? Learning does not take place in structured way. Okay, non formal, देखिए फॉर्मल लर्निंग होती है जो स्कूल में बहुत स्ट्रिक्टली पढ़ाई जाती है, नॉन फॉर्मल होती है जो आपको गेम्स के थ्रू, इनफॉर्मल भी इसको बोल सकते हैं, जो गेम्स के थ्रू, पजल्स के थ्रू बच्चों को सिखाई जाती, पोएम्स के थ्रू बच्चों को सिखाई जाती है, ठीक है। सो, इसमें कहा गया है नॉन फॉर्मल के अंदर कौन कौन सा आता है। ट्रू स्टेटमेंट्स हमें देखनी है। Learning does not take place in structured way. So structured way में टीचिंग नहीं होती है, लर्निंग नहीं होती है, ये बिल्कुल गलत है। स्ट्रक्चर्ड वे में होती है, एक प्लान तो पूरा करना ही पड़ेगा ना। अगर बच्चों को पोएम के थ्रू भी पढ़ा रहे हैं तो वो प्लान चीजें होती हैं, ठीक है। अगला है हमारे पास does not aim at certification, इसमें सर्टिफिकेशन भी मिलता है, ट्रू बोला है तो गलत होगी ये। Learning takes place in a structured manner, structured manner में लर्निंग होती है, ओके। सो देखिए स्टूडेंट्स, इस वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि learning takes place in a structured manner, तो स्ट्रक्चर्ड मैनर में ये होती है। देखिए यहाँ पर नॉट था, यहाँ पर सही होगा ये, ठीक है। Takes place outside formal educational structure, takes place outside formal educational structure, उससे थोड़ा सा बाहर ये निकल के काम करती है, ऐसा बोला जा रहा है। Intends to achieve pre determined educational objectives, pre determined यानी कि पहले से कुछ हमने ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड किए हैं कि आज बच्चे को हम पोएम के थ्रू या किसी भी तरीके से इनफॉर्मली ये टॉपिक सिखाएँगे, तो प्री डिटरमाइंड एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स इसमें होते हैं, जो कि बिल्कुल सही। सो, इस प्रश्न का सही आंसर है option number B, that is C and E only. Okay, Knowing that you find algebra more difficult than your sister does, but that you could improve with practice is an example of what? So एक एग्जाम्पल यहाँ पर दिया है, इसमें बोला है कि आपको पता है कि अपनी बहन की तुलना में बीजगणित यानी कि अलजेब्रा आपको थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन आपको ये भी पता है कि अगर आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करोगे तो आप इस चीज को इम्प्रूव कर सकते हो, इस अभ्यास करने से सुधार कर सकते हो। तो ये किसका एग्जाम्पल है? ऑप्शंस है self regulation, metacognition, self discipline या फिर ऑटोमेशन। ओके, सो देखो स्टूडेंट्स, आप लोगों को इस सवाल में ये समझना है कि आप क्या कर रहे हो, कंपेयर कर रहे हो एक पर्सन की, ठीक है, किसी एक पर्सन की मेंटल एबिलिटीज को किसी दूसरे पर्सन की मेंटल एबिलिटीज के साथ कंपेयर किया जा रहा है। तो वहां पर हमेशा मैंने आपको बताया है कि मेंटल एबिलिटीज का मतलब क्या होता है कि हम कॉग्निटिव एबिलिटीज की बात कर रहे हैं, तो कॉग्निटिव तक आप पहुंच गए। एंड जब भी कंपैरिजन किया जाता है मेंटल एबिलिटीज का तो उसको मेटा कॉग्निशन कहा जाता है। That is option number two. Okay, so देखिए मेटा कॉग्निशन में एक और क्वेश्चन ये बन सकता था कि एग्जैक्टली इसकी डेफिनेशन क्या होती है। सो, जब भी हम अपने थॉट प्रोसेस को समझते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं और उसको किसी दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं तो उसको मेटा कॉग्निशन बोला जाता है। अब जैसे कि आप लोगों को पता है कि Paper 1 में 10 यूनिट्स हैं, ठीक है, आपको मैक्सिमम जैसे मुझे पता है कि मुझे मैथ्स नहीं आता तो मैं नहीं कर पाऊंगी, इसलिए मैं बिल्कुल लास्ट में मैथ करती हूँ, बीच में अपना टाइम वेस्ट नहीं करती। तो ये मेरी मेटा कॉग्निशन है, अधिसंज्ञता है कि मुझे पता है मैथ्स मुझे टफ लगता है तो मुझे अपनी अवेयरनेस है, अपनी एबिलिटीज की अवेयरनेस है और उसकी अंडरस्टैंडिंग है। समझ गए? स्टेटमेंट 1 बोलती है metacognition is the understanding about one's own use of language. So अभी हमने पढ़ा ये वाला क्वेश्चन दिसंबर 2023 में आया था। इसमें बोल रहा है कि मेटा कॉग्निशन अंडरस्टैंडिंग होती है अपने लैंग्वेज के यूज की, तो ये स्टेटमेंट गलत है। मैंने आपको क्या बताया, metacognition understanding about one's own thought process, अपनी एबिलिटीज, अपनी अवेयरनेस को समझना मेटा कॉग्निशन कहलाता है, जिस वजह से ये वाली स्टेटमेंट आपकी गलत हो गई है। सेकेंड स्टेटमेंट बोलती है mnemonics is the knowledge about our own thinking process. ठीक है, तो ये वाली स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि स्टेटमेंट 2 में जो डेफिनेशन दी गई है ये आपकी मेटा कॉग्निशन की डेफिनेशन है। मेटा कॉग्निशन होता है process It is a process that the knowledge about own thinking process. ठीक है, सो न्यूमोनिक्स क्या होता है? Mnemonics basically it refers to technique और strategies use to improve the memory. आपकी जो मेमोरी है या फिर रिटेंशन पावर है या रिकॉल करना किसी इंफॉर्मेशन को, वो पावर है, उसको बूस्ट अप करना, उसको एनहांस करना, जो प्रोसेस कहलाता है उसको न्यूमोनिक्स बोला जाता है, स्मृति विज्ञान बोला जाता है। ठीक है, अब जैसे मान लो कि मैंने कोई चीज पढ़ी हुई थी, मैं उसको रिकॉल पेपर में नहीं कर पा रही हूँ, ठीक है, तो मैं उस एबिलिटी को, अपनी उस पावर को कैसे बूस्ट अप करूंगी, उसकी प्रक्रिया को कैसे बढ़ाऊंगी, उस प्रक्रिया को न्यूमोनिक्स कहा जाता है। ओके, तो both the statements are here absolutely incorrect. Which of the following is national coordinator of Swayam courses for non-technical post-graduation education? So बहुत आसान और बहुत ज्यादा important question है। आप लोगों को सबसे पहले तो ये पता है कि स्वयं प्रभा में नाइन नेशनल कोऑर्डिनेटर्स होते हैं। ठीक है, नाइन नेशनल कोऑर्डिनेटर्स क्या करते हैं? ये अलग-अलग सब्जेक्ट, अलग-अलग फील्ड में कोर्सेज डेवलप करने और उनको हैंडल करने का काम करते हैं। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है नॉन टेक्निकल और पोस्ट ग्रेजुएशन में। तो पहला ऑप्शन है All India Council for Technical Education. So इस वाले ऑप्शन को तो हम पहले ही गलत कर देंगे। क्यों? क्योंकि इसमें टेक्निकल नाम में ही टेक्निकल लिखा हुआ है और हमें नॉन टेक्निकल टर्म को ढूंढना है, तो पहला ऑप्शन आपका गलत हो गया। सेकंड ऑप्शन है National Institute of Technical Teachers Training and Research. So इसमें भी देखिए टेक्निकल आ गया, ये भी गलत हो जाएगा। अगला है National Council of Education Educational Research and Training, that is NCERT. So NCERT आप लोगों का नॉन टेक्निकल तो है, ठीक है, लेकिन साथ में आप लोगों को यहाँ पर एक चीज और बोली गई है, ठीक है, साथ में एक चीज और बोली है पोस्ट ग्रेजुएशन। तो एनसीईआरटी पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं, स्कूल एजुकेशन के लिए यूजफुल है। तो करेक्ट आंसर तक हम ऑटोमेटिकली पहुंच गए, that is University Grant Commission. Okay, बहुत आसान क्वेश्चन था। Which of the following are the subdivisions of implicit unconscious memory? Okay, so हमने अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ा था कि टीचिंग एप्टीट्यूड में मेमोरी नाम का टॉपिक इंट्रोड्यूस हुआ है, राइट? सो यहाँ पर आपको बोला है इम्प्लिसिट मेमोरी के सब डिवीजन यानी कि इसके पार्ट्स कौन-कौन से हैं। तो पहले ये देखते हैं कि इम्प्लिसिट मेमोरी क्या होता है। इम्प्लिसिट मेमोरी बेसिकली एक लॉन्ग टर्म मेमोरी होती है, ठीक है, एंड ये अनकॉन्शियस होती है, वो तो चलो यहाँ पर भी लिखा हुआ है। अनकॉन्शियस मेमोरी का मतलब होता है कि ये ऐसी मेमोरी है जो खुद हमारे माइंड में स्टोर हो जाती है। अब जैसे आप कहीं घूमने गए हो, आपने स्पेसिफिकली किसी चीज को पढ़कर याद नहीं रखा है, आप कहीं घूमने गए हो, वो मेमोरीज ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में आ जाती है, तो वो एक लॉन्ग टर्म मेमोरी होती है, लंबे समय तक रहती है और जिसको इम्प्लिसिट मेमोरी बोला जाता है, ठीक है। सो, अब इसके सब डिवीजन के बारे में पूछा है, ये क्वेश्चन दिसंबर 2023 में भी पूछा गया था, थोड़ा सा घुमाकर। तो सबसे पहला पॉइंट है प्रीमिंग। तो प्रीमिंग इम्प्लिसिट का ही टाइप होता है, प्रोसीजरल मेमोरी भी इम्प्लिसिट का टाइप होता है, एंड साथ ही आपके पास एक टर्म आती है क्लासिकल कंडीशनिंग इफेक्ट, ये भी इम्प्लिसिट का टाइप होता है। तो A C and D, A C and D हम लोगों को मिल गया है। इसके अलावा A C and E, sorry E नहीं, डी नहीं है, ई है, बिल्कुल सही। तो ये हम जो हम लोगों को मिल चुका है। इसके अलावा जो ऑप्शन नंबर टू है एपिसोडिक मेमोरी। एपिसोडिक मेमोरी क्या होता है? ये एक्सप्लिसिट का टाइप है, ठीक है, इम्प्लिसिट नहीं है, ये एक्सप्लिसिट है। जैसे इस बार इम्प्लिसिट पूछा है, अगली बार एक्सप्लिसिट पूछा जा सकता है। Episodic memory implicit sorry explicit होती है, जैसे कि कोई जगह, कोई टाइम, कोई प्लेस आपको याद है, किसी जगह पर जाकर आपको कुछ लोगों की याद आती है, ठीक है, वो सब एपिसोडिक मेमोरी होती है, एक्सप्लिसिट होती है। सिमेंटिक मेमोरी क्या होता है? जैसे कि आप जनरल नॉलेज, करंट अफेयर के फैक्ट्स कुछ कुछ याद रखते हो, तो वो सब आपकी सिमेंटिक मेमोरी के अंदर जाता है। ओके, सो इस हिसाब से आप लोगों को सारे ऑप्शंस मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। The media accountability system to improve media quality focuses on what? So media गुणवत्ता, मीडिया आप लोगों को पता है टीचिंग लर्निंग में भी, कम्युनिकेशन में भी यूज होता है। सो मीडिया की गुणवत्ता में सुधार करने के लिए मीडिया अकाउंटेबिलिटी सिस्टम किन किन चीजों पर फोकस करता है? Evaluation, audience control, monitoring, education, feedback. ये आपका यूनिट फोर का क्वेश्चन इसमें आ गया है, कम्युनिकेशन यूनिट का क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्या क्या होता है? इवैल्यूएशन। अब किसी भी चीज की अकाउंटेबिलिटी करनी है, उसको इम्प्रूव करना है, तो मूल्यांकन करना भी जरूरी है कि कहाँ पर कमी आ रही होगी। ऑडियंस को कंट्रोल कर लेंगे तो वो उस चीज को इस्तेमाल नहीं करेंगे अच्छे से, ठीक है। मॉनिटर करना भी जरूरी है, ध्यान रखना भी जरूरी है। उसके बाद एजुकेशन भी जरूरी है मीडिया के साथ साथ। अब सोशल मीडिया या कोई भी मीडिया आप कम्युनिकेशन के लिए यूज कर रहे हो, उसके बारे में जानकारी होना भी जरूरी है, साथ में उसका फीडबैक होना भी जरूरी है। तो करेक्ट आंसर है A C D and E only.
Which of the following are the irrelated phases created by John Keller for stimulating and sustaining learners' motivation in the teaching and learning process? तो यहाँ पर बोला है कि शिक्षण, टीचिंग और लर्निंग का जो प्रोसेस होता है, सीखने और सिखाने का जो प्रोसेस होता है, उसमें स्टूडेंट के मोटिवेशन को बढ़ाने के लिए, यानी कि स्टिमुलेट करने के लिए और उसको बनाए रखने के लिए जॉन केलर ने कुछ फेजेस बनाए थे। आपको वो फेजेस बताने हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Attention, authority, relevance, confidence, satisfaction. So attention का मतलब होता है कि ये बोल रहे हैं कि हर बच्चा अगर ध्यान देता है, ठीक है, जो भी टीचर पढ़ा रहे हैं या फिर जो भी सामने से कोई कुछ बोल रहे हैं उन पर अगर ध्यान दिया जाता है तो वो लर्नर मोटिवेटेड भी रहेंगे और उनकी लर्निंग जो है वो लंबे समय तक रहेगी। तो अटेंशन बिल्कुल सही ऑप्शन है, ठीक है। तो इसको आप सब देख सकते हो, ऑप्शन नंबर वन सही है। दूसरे नंबर पर आ रहा है अथॉरिटी। अथॉरिटी होने की यहाँ पर कोई बात भी नहीं है, ठीक है। प्राधिकार होना या नहीं होना लर्नर की मोटिवेशन से जुड़ा हुआ नहीं है। रेलेवेंस का मतलब है कि कहाँ पर बच्चे को दिक्कत आ रही है, क्या वो सीखना चाहता है, उसके रेलेवेंस में हम लोग बात करें। कॉन्फिडेंस, ऑब्वियसली कॉन्फिडेंस तो होगा ही। और लास्ट है सेटिस्फेक्शन, स्टूडेंट के लर्निंग आउटकम की और स्टूडेंट्स की लर्निंग की जो सेटिस्फेक्शन है, संतोष है, that is also very important. So correct answers क्या आ जाएंगे? A, C, D and E only, that is option number one. Which of the following is a major advantage of online learning over offline? Online, अब देखो आप लोग मेरे ये सेशंस देख रहे हो, ऑनलाइन लर्निंग है, ऑफलाइन लर्निंग आज तक स्कूल में आप लोगों ने की है, तो क्या डिफरेंस है दोनों में? लिमिट एक्सेस, लिमिटेड एक्सेस कि आप लोगों को सब कुछ नहीं मिल सकता, सीमित पहुंच है, ठीक है, सीमित लोगों तक ही इन वीडियोस की पहुंच हो सकती है। नहीं है ऐसा तो कुछ नहीं है, कोई भी कहीं पे बैठ के भी पढ़ सकता है। फ्लेक्सिबिलिटी मतलब जब आपका मन करे, अब जैसे ये सेशंस मेरे सुबह सात बजे अगर होते हैं तो आप लोग इन सेशंस को हो सकता है पांच दिन बाद देख रहे हो, दस दिन बाद देख रहे हो, या सेम डे पे रात को देख रहे हो, ठीक है, तो फ्लेक्सिबिलिटी होती है। कॉस्ट ज्यादा है, फ्री वीडियोस मेरी यहाँ पर आप देख रहे हो तो कॉस्ट ज्यादा है, नहीं है, फ्री में तो है। इंटरएक्टिविटी, अंतर गतिविधि भी नहीं होती है, तो क्या इसकी एडवांटेज है? फ्लेक्सिबिलिटी की कोई बच्चा ऑनलाइन क्लासेस कभी भी कहीं से भी अपने अकॉर्डिंग अटेंड कर सकता है। चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, ये जून 2023 का पेपर का क्वेश्चन है। Choice based credit system has been adopted only in the central universities of India.
सो ये बोल रहा है कि choice based credit system CBCS जो कि एनईपी ने रेकमेंड किया था, ये सिर्फ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज जो है इंडिया की, सिर्फ वही इसको अडॉप्ट करेंगी, वही इसको यूज करेंगी, बाकी कोई नहीं करेगा। तो ये तो गलत है। सीबीसीएस सेंट्रल प्राइवेट पब्लिक सब यूनिवर्सिटीज के लिए एप्लीकेबल एक रूल बनाया गया है, ठीक है। इसके अलावा तो ये वाली स्टेटमेंट गलत है। Choice based credit system assign credit based on the learning outcomes of course. आपके कोर्स का जो आपने सीखा है, उसका जो आपका आउटपुट आया है, जो रिजल्ट आया है, उसके हिसाब से ये आपको क्रेडिट देती है। तो ये सवाल बिल्कुल सही है। First is false, second is true. Statement one बोलती है Moodle is an example of learning management system. Okay, so बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। सो, मूडल क्या होता है? मूडल बेसिकली एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो कि लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का एग्जाम्पल है। तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है? ये बेसिकली एक एजुकेशनल मटेरियल प्रोवाइड करवाने के लिए ऑनलाइन लर्निंग एनवायरनमेंट बनाया गया है। इसमें जो भी टीचर्स हैं वो अपलोड कर सकते हैं और ऑर्गेनाइज कर सकते हैं रीडिंग मटेरियल को, एंड स्टूडेंट्स उसको इजीली एक्सेस कर सकते हैं, इजीली उसको पढ़ लिख सकते हैं, ठीक है। एंड मूडल के अलावा लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, जैसे कि स्कूलॉजी, ठीक है। स्कूलॉजी, एक काम करती हूँ स्टूडेंट, तो पहली स्टेटमेंट तो ट्रू मैंने आपको बता दी। दूसरा है Mentimeter is a tool used for creating online survey, बिल्कुल सही है। ऑनलाइन सर्वे अगर करना है आप लोगों को बच्चों का कि बच्चे कितना सीख रहे हैं, किस लेवल के बच्चे को कितनी किसी चीज की जरूरत है, उसके लिए जो एक टूल बनाया गया है that is called Mentimeter. So both the statements are absolutely true here. Next question is online teaching tools दिए हैं एक तरफ और दूसरी तरफ एडवांटेजेस दिए हैं उसके टीचर्स के लिए। तो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम हमने अभी पढ़ा, ठीक है, देखते हैं इसी में से answer. Encouraging student engagement and collaboration, fostering critical thinking and problem solving, creating and administering assessment quickly and easily, automating grading and feedback. So keywords हैं ये, मैं आपको कीवर्ड हाईलाइट कर देती हूँ, आसानी से आपको आंसर्स मिल जाएंगे। एक कीवर्ड है ये वाला ग्रेडिंग एंड फीडबैक, ठीक है, ये है थिंकिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये भी कीवर्ड है एक। अगला है streamlining courses administration, managing students record and grade, students के रिकॉर्ड और ग्रेड्स को मैनेज करने के लिए, delivering engaging and interactive class sessions, connecting with remote learners. Remote learners क्या होते हैं? वो स्टूडेंट्स जो कि क्लास में आकर नहीं पढ़ रहे हैं, वो स्टूडेंट्स जो घर पर बैठकर ही क्लासेस को अटेम्प्ट अटेंड कर रहे हैं, ठीक है।
सो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का सही उत्तर हो सकता है, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का जाएगा स्ट्रीमलाइनिंग कोर्सेज। मैंने आपको बताया स्टूडेंट्स को मैनेज करना, उनके ग्रेड्स को और रिकॉर्ड्स को भी मैनेज करना, साथ ही उनको आसानी से हम रीडिंग मटेरियल प्रोवाइड करवा सकते हैं। सो फर्स्ट का थर्ड है, सो फर्स्ट का थर्ड यहीं से हमें आंसर मिल रहा है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है? Delivering engaging and interactive class session. अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग यानी कि वीडियो कॉल पे जब क्लासेस होती हैं तो इंटरेक्शन बच्चों और टीचर के बीच में होती है, तो वही चीज यहाँ पर बोली है। डिस्कशन फोरम बोल रहा है कि थिंकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग के बारे में भी बात की जाती है। ऑनलाइन असेसमेंट के बारे में क्या होता है? ऑनलाइन असेसमेंट मूल्यांकन करना यानी कि ग्रेड देना बच्चों को, उनको फीडबैक देना। असेसमेंट करना का मतलब होता है इवैल्यूएशन करना। तो ये कुछ कीवर्ड्स के साथ मैंने आसानी से आपको आंसर्स बता दिए हैं। ये क्वेश्चन जरूर एग्जाम में एज इट इज आएंगे। So thank you so much everyone for watching this video. मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये सेशन ज़रूर पसंद आया होगा। अगर चाहते हो कि मैं कंटिन्यू करूँ तो कमेंट करके ज़रूर बताना एंड टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करना, वहाँ पर मैं सारी लिस्ट और PDF आपके साथ शेयर करती रहूँगी। So thank you so much.